हलो फ्रेंट्स क्या आपको पता है हमारे प्रधान मंतरी श्री नरेंद मोदी जी अपनी हवाई यात्रा के लिए किस हवाई जाज को प्योग करते हैं और इस हवाई जाज की क्या-क्या खूबिया है और इसमें सेक्योरिटी के लिए क्या-क्या इंतिसाम किये गए हैं तो श्री नरेंद मूदी जी जिस हवाई जहाज को अपनी यातरा के लिए इस्तमाल करते हैं उस हवाई जहाज का नाम है Air India 1 जिसे शॉट में AI 1 भी कहा जाता है इस हवाई जहाज को प्रधान मंतरी के अलावा राष्ट्रपती और उपर राष्ट्रपती भी अपने हवाई यातर के लिए उप्योग करते हैं 4,500 करोड की लागत से बना ये हवाई जहाज एक बोईंग 777 American Aircraft है हवाई जहाज को भारत में 1 अक्टूबर 2020 को अमेरिका से लाया गया था हालांकि इसका ओडर 2016 में ही दे दिया गया था इससे पहले लगबक 25 साल से बोईंग 747 का इस्तमाल किय जा रहा था जिसकों कि अब इस नए हवाई जहाज बोईंग 777 से रिप्लेस कर दिया गया है इस शाही सावारी ने अपनी ठाट पाट और जबर्दस हाई टेक फसिलिटीज के वज़े से दुनिया पर के लोगों का ध्यान अपनी और आकर्षित किया हुआ है यही वज़ा है कि आज इस हवाई जहाज के तुलना यूएस प्रेजिडेंट के द्वारा यूज किये जाने वाले हवाई जहाज एयर फोर्स वन से की जा रही है दोस्तों, यूस प्रेजिडेंट का हवाईजाज Air Force One अपने आप में एक Flying White House है White House की तरह Air Force One से भी यूस प्रेजिडेंट अपने तमाम कामों को अंजाम दे सकते हैं हवाईजाज में होने के बावजूद भी यूस प्रेजिडेंट कभी भी Flying करते समय किसी भी व्यक्ति से संपक्त कर सकते हैं ठीक इसी तरीके से इंडिया था VVIP हवाईजाज Air India One भी है जो हवाई यात्रा के दौरान राश्टपती के लिए राश्टपती भवन और प्रधानमंत्री के लिए PM ओफिस की तरह ही काम करता है इसमें जवार होने के बाद राश्टपती या प्रधानमंत्री किसी भी Conference या मीटिंग को अटेंड कर सकते हैं इस हवाई जाज की मेंटिनेंस की जिम्मेदारी Air India Engineering Service Limited यानी AI ESL के पास है परन्तु इस हवाई जाज को Air India के पाइलिट नहीं उडाते हैं इसको उडाते हैं Air Force के काफी experience और train पाइलिट दोस्तो इस हवाई जाज की खासित ये है कि ये इंडिया से अमेरिका के लिए बिना रुके उडान भल सकता है यानि इस हवाई जाज से दुनिया के एक छोर से दूसरे छोर तक बिना रुके पहुचा जा सकता है दो इंजन वाले इस हवाई जहाज में दुनिया का सबसे पावरफुल इंजन G90-115BL लगाए गए है किसी भी मिसाइल अटेक से बचने के लिए इसके अंदर highly advanced missile defense system लगाए गए है इस पर nuclear attack का कोई असर नहीं होता किसी भी attack को रोकने के लिए इसको पहले ही information मिल जाती है यह information इसको आगे के हिस्से में लगा sensor से मिलती है वहीं यह हवाई जाज दुश्मन के खिलाफ जवाबी हमले करने में सक्षम है इसमें electronic welfare jammer लगा है जो कि दुश्मन की GPS और drone की signal को ब्लॉक करने में मदद करता है इस हवाई जाज के अंदर एक खास communication system लगा है जो कि हवा में audio और video connect करने में मदद करता है और इसी मदद से प्रधान मंत्री या राश्पती हवाई यात्रा के दौरान किसी भी समय जमीन पर बैठे किसी भी officer से बात कर सकते है ये हवाई जाज शाफ और flare से भी equipped है जिसे radar tracking विसाय से खत्रा होने पर cloudy शाफ रिलीज किये जाते है ऐसे में ये हवाई जाज उस cloud में चुपकर बिना दुश्मन की नजर में आए आगे निकल जाता है इसके विंग में लगे flare सिस्टम की मदद से छोटे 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 फ्लेर्स यानि छोटे छोटे रॉकेट रिलीज किये जाते है ये flare जितनी heat और light produce करते हैं कि infrared missile इनकी तरफ खिची चली जाती है और हवाई जाज इन missile के हमलों से बच जाता है इसके अंदर सबसे जादा सिक्यूर satellite communication सिस्टम भी लगाया गया है जिससे ना से ग्राउंड पर contact किया जाता है बलकि दुनिया के किसी भी कौने में contact किया जा सकता है ये सिस्टम इतना सिक्यूर है कि इस communication को कोई trace भी नहीं कर सकता इसमें हवा में भी fuel भरने की सुविदा मौजूद है ये हवाई जहाज 900 km प्रति घंटा की रवतार से उनने में सक्षम है इसको maximum 45,100 feet की उचाई तक उड़ाया जा सकता है ये हवाई जहाज 17 घंटी ही उड़ान बिना रुके तयक कर सकता है आपको बता दें कि पुराने वाले बोईंग 747 से जब राश्पती और प्रधान मंत्री अमेरिका जाया करते थे तो उन्हें जर्मेनी में refueling के लिए रुकना पड़ता था परन्तु इस बोईंग 777 के आजाने के बाद अब प्रधान मंत्री और राश्पती बिना रुके भारत से अमेरिका की हवाई यात्रा एक बार में ही पूरी कर सकते हैं इस हवाई जहाज के अंदर लगी facilities के बारे में बात करें तो इसके अंदर luxury rooms बनाए गए हैं जिसमें प्रधान मंत्री और राश्पती के अराम करने के लिए पूरी सुविदा मुद्ध कराई गई है इसके अंदर दो conference room भी बनाए गए हैं जिसमें प्रधान मंत्री और राश्पती बैठ कर हवा में किसी भी meeting को अटेंट कर सकते हैं जैसे कि हवाई जहाज में कोई media team available हो तो उसको भी बैठा कर address किया जा सके इसके साथ इस हवाई जहाज में dining room, kitchen और office भी बने हुए हैं इस हवाई जहाज में medical emergency के लिए medical suits भी available हैं साथी साथ इसमें खास experienced और trained डॉक्टर्स की टीम भी मौजूद है इस हवाई जहाज की भारी बनावट की बात करें तो ये हवाई जहाज सफेद कलर का है जिसके बीचों बीच अशोक स्तम्ब बना हुआ है और उसके right hand में हिंदी में भारत लिखा है और left में English में इंडिया लिखा है दोनों नामों के नीचे तिरंगे की line प्रिंट की गई है और हवाई जहाज की टेल पर इंडिया का flag भी प्रिंट किया गया है दोस्तों security point of view से आज ये हवाई जहाज किसी bunker से कम नहीं है और facilities के हिसाब से आलिशान महल जैसा luxurious है आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलें Thank you